इस वक्त हम मौजूद हैं नगर पंचायत क्षेत्र महाराजगंज में। वैसे तो यहाँ भी 11 मई को मतदान होना है। करीब 13,000 मतदाता यहाँ पर अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। यहाँ के लोगों ने साफ तरीके से कहा कि जो पिछला कार्यकाल रहा है वो विकास के मामले में बिल्कुल ख़राब रहा है, इस बार हम पूरी तरह से बदलाव करेंगे। अब ये देखना होगा कि 13 मई को यहाँ की जनता का जनादेश किसके पक्ष में जाता है। चुनाव आ गया है नगर पंचायत का, यहाँ पर क्या मुद्दा है?
मुद्दा सर यहाँ बहुत कुछ है, लेकिन हम चाहते बदलाव हो, क्योंकि यहाँ पे मुद्दा मतलब बहुत कुछ, जैसे ना तो कोई नालियाँ सही बनी हुई शुद्ध बनी है, ना कोई सड़कें सही बने हैं, ना किसी गली की लाइट सही से जलती हैं।
क्या मुद्दा बताइए तब ना बदलाव की बात में।
बहुत सारी समस्याएं हैं जो जिस पात उस पात उसको सुविधा नहीं मिल पाता है।
लैट्रिन की गाड़ी आई है तो यूज नहीं चल रही वहाँ कोई
कहीं के पानी लगे हुए, पानी से चलता नहीं है, कभी बंद रहता है, कभी बंदर तोड़ देते हैं।
नहीं तो क्या आपने शिकायत कभी किया?
शिकायत तो हम बहुत लोग करते हैं, कुछ होता ही नहीं, सुनवाई नहीं होता है ही नहीं।
किससे शिकायत किया?
शिकायत मतलब अपने मेंबर से किया जाता है, और किससे करेंगे? मेंबर फिर बोलता है कि सुनवाई नहीं हो रही है,
कोई सुनवाई नहीं हो रही।
कुछ नहीं।
यह है महाराजगंज नगर पंचायत के लोग। इन्होंने साफ तरीके से कहा कि पिछला जो कार्यकाल रहा चेयरमैन का वो बिल्कुल ही निराशाजनक रहा। ऐसे में ये बदलाव की बात कर रहे हैं और साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि विकास के मुद्दों के साथ हम बदलाव करेंगे। इस वक्त हम मौजूद हैं आजमगढ़ के महाराजगंज नगर पंचायत सीट पर। वैसे तो इस जगह का धार्मिक महत्व भी बहुत है। भैरव धाम मंदिर यहीं पर स्थित है। यहाँ पर 11 मई को मतदान होना है। लगभग 13,000 मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। काफ़ी मूलभूत सुविधाओं से वंचित है। यहाँ पर स्थानीय लोग मेरे साथ मौजूद हैं, हम इनसे पूछना चाहेंगे कि आखिर इनका मत किस मुद्दे पर होगा। आप अपना मत किस मुद्दे पर करेंगे?
हाँ सर। सर देखिए, मुद्दा हमारा होगा सफाई व्यवस्था, ठीक है। और यहाँ की जो मूलभूत सुविधाएं हैं, पानी निकासी, नाली की सुविधाएं नहीं है, साफ़ सफाई नहीं है। अगर देखा जाए तो 10 से 15 सालों में कोई काम हुआ ही नहीं पूरे टाउन एरिया नगर पंचायत में, क्योंकि सारे लोगों ने क्या किया कि सिर्फ कुर्सी मिल गई, उसको जितना भी अनुदान है, पैसा बहुत आता है सर, यहाँ पैसा बहुत आता है, लेकिन उसका इस्तेमाल सही ढंग से नहीं होता है, अपने घर बनाने में होता है। नालियाँ सही नहीं है, सुदृढ़ नहीं है, पटरियाँ देखिए रोड की नहीं बनी हुई है, आए दिन एक्सीडेंट होते हैं, लोग गिर जाते हैं, रोड इतना ऊंचा है, पटरी नीचे है, ये दिक्कतें होती हैं, बहुत सारी समस्या है।
नहीं, आपने क्या शिकायत नहीं की ना अपने जनप्रतिनिधियों से?
देखिए सर, शिकायत ऐसी है कि हमने एक नाली की जो समस्या हमारे वार्ड में, इस वार्ड जहाँ हम लोग खड़े हैं, ये वार्ड नंबर 9 लोहिया नगर, यहाँ जो इसकी जो समस्या है, कम से कम हज़ारों अपील गई होगी, यहाँ से एप्लीकेशन गया होगा, लेकिन किसी कान में कोई जोर नहीं देंगी, कोई सुनवाई नहीं सर।
कोई सुनता नहीं।
यहाँ से आजमगढ़ लखनऊ तक गई, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई।
आप क्या कहेंगे?
अरे इसका तो छोड़िए, ये एक पुल यहाँ पे निर्माण हुआ छोटा सा, और वो खाली निर्माण हो के उसमें बीच में पावा डाल के छोड़ दिया गया। उस पर आए दिन जो है वहाँ पे जो है कूड़ा करकट रुक के पानी और ज़्यादा जो है वहाँ गंदगी फैलता है।
उसका कोई जो है निष्कारण हुआ ही नहीं है।
हाँ, एक नया काम हो रहा है कि जितने पोखरी पोखरे पाटे जा रहे हैं,
तो
नहीं तो आप लोग शिकायत नहीं करते, लोगों से बात नहीं करते?
शिकायत करने पर क्या है, अभी पैसा आया नहीं है, अभी पैसा आया नहीं है, आएगा तो बनेगा, तुमको कहाँ से बताएं हम। और उधर घर बनाने में लग रहा पैसा, उसका कोई वो टेंशन नहीं है।
फिर चुनाव आ गया, अब आप क्या करेंगे,
हाँ, अब चुनाव आ गया तो अब की तो यही पता चलेगा कि जो है कैसे काम होगा।
किस मुद्दे पर वोट करेंगे आप?
हाँ, मुद्दे पर करेंगे ना कि जो विकास हमारा करें। अभी जो पुल का निर्माण किए उस पुल को जो है पूरा फाइनल करके दे में वापस वोट ले में। ऐसे थोड़ी नहीं होगा कि जो है हाँ हम ये करेंगे वो करेंगे, बाद में करने के बाद जो है घर में बैठ गए।
तो
जाने के बाद वहाँ खुद अगर जाके जो है कोई चीज़ की अर्जी लगाओ कि ये चीज़ ये काम होना चाहिए, तो उसका उल्टा जो है बात सुनना पड़ता है कि कहाँ से होएगा, कैसे होएगा तुमको।
जो वर्तमान चेयरमैन है उनका कार्यकलाप क्या बेहतर नहीं रहा है?
हाँ, वही तो बता रहे हैं, उनका कार्यकाल इतना बेहतर रहा कि 10 साल में पूरे महाराजगंज में कोई जो है काम शुद्ध और साफ नहीं हुआ। पूरे 10 साल में कोई भी काम शुद्ध और साफ नहीं हुआ।
कौनो काम ना कैले
आप बताएं का काम वाम ना भइल का है?
10 साल में कुछ नहीं। नाला वाला फुटल है सज्जी है, यहाँ वहाँ का जाम है पानी, कुछ न काम।
आप बताएं, आप भी कुछ बोलना चाह रहे हैं।
हम तो बोल रहे हैं ये महाराजगंज में कुछ काम बढ़िया नहीं हुआ, क्योंकि मैं बड़े बाबू को फ़ोन किया 2 बार, वो फ़ोन रिसीव किए तो, लेकिन ये पानी का मोटर ख़राब हुआ, उनसे बोला कि सही करा दीजिए, वो काम हुआ नहीं। और गड्ढा जो हर रोड पर है यहाँ है, वो गड्ढा मुक्त हुआ नहीं, उसमें कुछ लोग गोड़ पड़ जा रहा है, कुछ लोग गिर जा रहे हैं और इसमें कुछ ध्यान नहीं दे रहे हैं। जो रहे
अरे तो आप चेयरमैन से नहीं कहे?
4 बेर चेयरमैन से कहाँ हो, 4 बेर
चेयरमैन से कहने के बाद कुछ सुनवाइए नहीं है तो हम लोग क्या कहें। मैं तो बोला 2 बार 3 बार।
आवास भर के देहली है तो ना देना है। 4 बेर भरौले वहाँ भर के, हाँ 4 बेर भर के गए है, ना आवास मिलल है।
चेयरमैन आप कुछ कहेंगे इस पर? क्या है यहाँ का मुख्य मुद्दा, क्या है? क्या
जी, मेरा नाम नितिन जायसवाल, नगर पंचायत महाराजगंज Azamgarh. सर, यहाँ पे बहुत चीज़ की समस्याएं हम लोग जन सुनवाई पे शिकायत करके थक चुके हैं, लेकिन किसी समस्या का निदान आज तक नहीं हो पाया। हम लोग डीएम, एसडीएम हर जगह एप्लीकेशन भेजे हैं। यहाँ की जन समस्या के बारे में कभी उसका निस्तारण सही तरीके से हुआ नहीं। यहाँ से भ्रष्टाचार एकदम चरम पर है। यहाँ की जनता परिवर्तन का मन बना चुकी है और परिवर्तन होकर रहेगा महाराजगंज में। धन्यवाद।
कार्यकाल बेहतर नहीं रहा पिछले चेयरमैन?
कार्यकाल सर 10 साल से इनका बेहतर नहीं, एक ही परिवारवाद का यहाँ पे बोलबाला है सर। और किसी के जो इनके चेयरमैन का नाम यह है कि महाराजगंज के जो हमको वोट दिया उसका काम करेंगे, जो नहीं दिया उसका नहीं करेंगे,
मतलब वोट जो उनको दिया है उसको
उसका काम करेंगे, जो नहीं दिया उसका काम नहीं करते। पक्षपात भेदभाव पूर्ण तरीके से।
पात्रों को मिला है, अपात्र लोगों को आवास मिला है, पात्र लोगों को नहीं मिला है। आदमी को देख देख करके जो हमारे खास है, जो हमारे विशेष है, उनको दिया गया, जो मतलब हमको वोट नहीं किए, हमारा विरोध किए, उनको नहीं दिया गया। जो पात्र उनको आवास भी नहीं मिला, अपात्र लोगों को मिला है। इसको क्या कहेंगे आप?
क्या इस बार आप बदलाव करेंगे?
बिल्कुल बदलाव करेंगे सर, विकास के मुद्दे पर वोट करेंगे हम।
क्या नाम है आपका?
राजेश कुमार मौर्य।
मौर्य जी, किस मुद्दे पर वोट करेंगे आप?
हम किसी मुद्दे पर वोट नहीं करेंगे। हमको प्रत्याशी अच्छा चाहिए जो कि जुझारू हो और उसे जनता की सेवा करे। हमको वो प्रत्याशी चाहिए।
जिला पंचायत यहाँ रहा है तो क्या अच्छा प्रत्याशी नहीं रहा है इसके पहले?
हम कहाँ कह रहे हैं वो प्रत्याशी अच्छा था कि या नहीं खराब था। हम तो कह नहीं रहे हैं कि प्रत्याशी अच्छा था या खराब था, उससे हमसे नहीं मतलब है। हमको वो प्रत्याशी चाहिए जो कि काम करके दिखावे अपने नगर पंचायत महाराजगंज में।
तो क्या काम नहीं हुआ आपके?
क्या काम हुआ आप खुद ही देख रहे हैं।
जैसे क्या समस्याएं हैं?
समस्या ये देखिए, खुद ही आपको दिखाई पड़ रहा है हर जगह, पूरे बाजार गली में देखिए ना, हर जगह। हमको कहने की इसमें क्या आवश्यकता है, आप खुद ही देख लीजिए ना पूरे नगर पंचायत में।
नाली वगैरह सही है, सड़कें वगैरह सही है?
सड़क कहाँ देखिए, अभी यहीं से जाइए और देखिए पूरी बाजार में कितना गड्ढा है। आप
इस बार जो है पार्टियों ने जो है प्रत्याशी अपना उतारा है, इसको कहीं कहीं 2024 से जोड़ा जा रहा है, तो क्या किस पार्टी बेस पे वोट करेंगे कि जो है प्रत्याशी बेस पे?
जी जी अच्छा, हम प्रत्याशी वोट पे करेंगे, हमको पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, हमको प्रत्याशी चाहिए केवल।
अच्छा, जो काम कर सके।
हाँ हाँ, जो काम कर सके।
नाम है आपका?
मेरा नाम आशीष मिश्रा है।
मिश्रा जी, किस मुद्दे पर वोट करेंगे आप?
मुद्दा यही रहेगा कि जो 10 साल के सत्ता भोगी थे उन्होंने 10 साल नगर पंचायत में कोई काम किया नहीं। अगर नाली है तो पटिया गायब है, पानी की टंकी है, अगर पानी टंकी है तो पानी गायब हो गया, उसमें पानी का मात्रा कोई है ही नहीं। जहाँ फ्रीजर इतना महंगा महंगा सरकार का पैसा व्यर्थ किया गया, वहाँ सफाई नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। और नाम रखता है स्वच्छता भारत अभियान के तहत आदर्श नगर पंचायत का जगह जगह लंबे लंबे बोर्ड लगे, कोई काम नहीं किया, काम कोई नहीं हुआ है। बस खाली यह मुद्दा बनाए हैं ये लोग कि हम गांव गांव घूम रहे हैं कि हम आवास देंगे, आवास किसी को नहीं मिला है। जो भोगी है और जो उनका खास आदमी है, जो उनके साथ घूमता है, उन्हीं को आवास मिला है। और ये किया है कि जो गरीबों की ज़मीन हड़पने का कार्य बहुत तेज़ी से हुआ 10 सालों में, अपने सत्ता का नाजायज़ फ़ायदा उठाए हैं।
इस बार बदलाव चाहते हैं।
हाँ, हम लोग बदलाव चाहते हैं। अगर हम बता दे रहे हैं आपको, लाइट लगी है, कभी लाइट जो है खंभे पे जली नहीं। आदर्श नगर पंचायत में जितने खंभे हैं कभी कोई लाइट एक समान नहीं जली है। नाली है पर पटिया गायब है, कूड़ा रहता है डस्टबिन गायब है। जो सरकार के आए हैं 10 साल के भोग में जितनी संपत्तियाँ आई हैं सब अपने अपने अंडर में कर लिए, कोई कार्य नहीं हुआ है। आप चलिए हम आपको दिखाएं, खाली पत्थर पे शिलान्यास हुआ है, पत्थर पे शिलान्यास हुआ है और बाकी ज़मीनी स्तर से कोई काम नहीं हुआ है। आप कहीं भी घूम लीजिए, पूरे आदर्श नगर पंचायत में किसी से पूछ लीजिए, कार्य अगर 10 साल में इन्होंने कुछ किया हो तो बता दें हमें।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पीयूष मिश्रा है, नगर पंचायत महाराजगंज, वार्ड नंबर 5।
क्या कुछ काम हुआ है कि आपके पंचायत में?
10 सालों में एक भी काम नहीं हुआ है। हम लोग आशा लगा कर जाते हैं, उम्मीद लगा कर जाते हैं कि हम लोगों का काम वहाँ पे होगा। टाउन एरिया ऑफिस पे जाने के बाद ना ही अध्यक्ष महोदय वहाँ पे मिलते हैं और ना ही उनका कोई कार्य सेवक। वहाँ पे जाने के बाद एक भी काम नहीं होता है और समस्याओं की तो यहाँ पे पेड़ लगी हुई है।
समस्या जैसे नाली की समस्या हुई, रोड की समस्या हुआ, लाइट की समस्या हुई। नगर पंचायत में शौचालय बना हुआ है, लेकिन 10 सालों में अभी तक उसका खुलने का कोई चांस नहीं था, ना ही खुला है। एक भी विकास नहीं हुआ है। नगर पंचायत के कार्यकाल में 10 साल के इनके एक भी काम नहीं हुआ है अभी तक। आवास की भी समस्या हुई, घूस देकर आवास दिया गया है, वो भी जो इनके बहुत खास थे उन्हीं लोगों को आवास दिया गया है। यही सब समस्या है और हम लोग <clears throat> अभी तक यही सोच रहे हैं कि जो हम लोगों के लिए काम करेगा और जो हम लोगों के लिए अच्छा व्यक्ति रहेगा उसी को हम लोग अपना अध्यक्ष चुनेंगे।
क्या पार्टी बेस पे वोट करेंगे कि
पार्टी बेस पे हम लोग वोट नहीं करने वाले, हम लोग व्यक्तिगत वोट करेंगे। जो हमारे लिए रहेगा हम उसी को वोट देंगे।
चंदन भारद्वाज।
किस मुद्दे पर वोट करेंगे इस बार निकाय चुनाव में?
विकास के मुद्दे पर। विकास के मुद्दे पर।
क्या विकास नहीं हुआ अभी तक?
नहीं हुआ, 5 साल में एकदम नहीं हुआ।
आखिर क्यों, क्या वजह रही है?
वजह सर कुछ हुआ ही नहीं है। हमारे घर के पास जाके देखिए, उन्होंने वादा किया कि हम रोड बनवा देंगे, 10 साल चेयरमैन रहे, न कोई काम हुआ, न नाली तक नहीं बना हुआ है वहाँ पर। ठीक है, हम लोग वहाँ पर 15-20 का घर लोग का घर है, सब लोग गड्ढा खन खन कर पानी बहाते हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।